हालो एंड वेलकम टू टेली टाकीज दोस्तो बिग बॉस के घर के अंदर दे दिया सुदेश ने और कृष्णा ने घर वालों को सबसे बड़ा जटका जी हां हम आपको बता दें कि घर के अंदर एक चल रहा था टास्क जो की स्टैंड अप कॉमेडी था रोस्ट था और यहा है घर से एक बड़ा सथ से एलिमिनेट हो चुका है और अपने घर के लिए निकल चुका है क्या हुआ है और कैसे हुआ है और किस तरीके से हुआ है ऐलिमिनेशन चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आप आप जरूर कर लें और बेल आइकन को आप जरूर दबा दें दोस्तों बिग बॉस के घर के अंदर शाम से ही काफी हल चल थी जहां पर घरवाले सज रहे थे सवर रहे थे क्योंकि घर के अंदर चल रहा था बहुत बड़ा प्रोग्राम घर के अंदर चल रहा था कॉमेडी रो रोस्टिंग के लिए घर में कृष्णा और सुदेश भी आए थे क्योंकि वो जज थे घरवालों को उनके सामने प्रफॉर्म करना था एक के करकर हर घरवाला प्रफॉर्म करने वाला था और यहां पर जजज नंबर देने वाले थे और इन कंटेस्टेंट्स को वोर्स मिलने वाले थे लेकिन दोस्तों आपको जानकर हरानी होगी कि ऐसे में अब घर से हो चुका है सबसे बड़ा अलिमिनेशन सबसे अच्छा जिसने प्रफॉर्म करा है वो है मुनवर फारू की जाहिर सी बात है मुनवर तो खुद स्टैंड अप कॉमेडियन ही है उसने इतना रोस् कि उनके तो आसु ही निकल गए तो वहीं दूसरे नंबर पर रहा अभिशेग अपने दोस्त अभिशेग की खुब मदद की थी यहाँ पर खुद मुनवर ने और अरूर ने भी बहुत अच्छा प्रफॉर्म करा हाला कि मनारा और ईशा के बीच में स्टास के दौरान भी ल सुदेश और कृष्णा अपने साथ एक सदस्या को ले कर जाएंगे जिसकी प्रफॉर्मेंस से वो खुश नहीं हैं और ऐसे में यहाँ पर जो नाम लिया उन्होंने वो किसी और का नहीं दोस्तो वो था विकी जैन का विकी जैन का घर से अलिमिनेशन हो चुका है विकी को चनल तक खुद मुनवर और अभिशेक छोड़ कर आएं हैं और हम आपको ये भी बता दें कि अभी भी घरवालों को शामती नहीं मिल पाई है क्योंकि बिक बॉस ने एक और एलिमिनेशन की अनौंसमेंट कर दी है विकी जब जाने लगा तो यहाँ पर अंकिता तब भी उस कि बस कर दें किता मेरा हो गया तुझ से मैं बहुत परिशान हो गया हूँ बाहर बात करते हैं जब तू बाहर आएगी अब तब मिलूंगा लेकिन दोस्तों घर से अभी अलिमिनेशन होना बचा है क्या लगता है आपको किसका कटेगा पत्ता वेल अब आप अपनी राए हम कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें